तो आज का टॉपिक क्या है हमारा सब्जेक्ट है नियू जिसका नाम है मैनेजमेंट अकाउंटिंग थोड़ा मैं अब आउट चेप्टर बता दूं मैनेजमेंट अकाउंटिंग आपको अकर 11th क्लास याद हो ना थोड़ा सा पुरानी बाते हैं हो सकता है आपको याद भी होगा और हो सकता है ना भी हो यहां पे आपको सिखाया जाता था कि branch branches of account सर ब्रांचिस ओफ अकाउंट तो कुछ सुना सुना लग रहा है बिल्कुल ब्रांचिस ओफ अकाउंट में क्या सिखाये जाता था इसके तीन ब्रांचिस होते थे बेसिकले नमबर वन फ़नाइंशल अकाउंटिंग नमबर दो फ़नाइंशल अकाउंटिंग के बाद नमबर दो कॉस्ट अकाउंटिंग नमबर तीन मैनेजमेंट अकाउंटिंग सर यह तीन ब्रांचिस बताए गए थे आपको तीनों ब्रांचिस का एक बार हम सही से डिसकुशन कर लेते हैं फिर हम आगे आएंगे आजके एजिंडा पर तो फर्स्ट आफ आफ आल आप ग्रेजुएशन में हो और आलमोस्ट आपका ग्रेजुएशन डन होने वाला है अलमोस्ट अब आपके पास जादा समय नहीं बचा आप ग्रेजुएट हो जाओगे कुछ ही टाइम बात तो हमारे एजुकेशन का सिस्टम ऐसा है कि जब ग्रेजुएशन आपकी कंप्लीट हो तो ये सारी अकाउंटिंग को आप अच्छे से समझो ब्रांच इस मतलब कितने परकार के अकाउंट को कितने टुकुडों में बाट दिया गया है वो है तो सिंपल सी बात है यहाँ पे फाइनेशन अकाउंट हमने 11th में पढ़ा हमने 12th में पढ़ा हमने 1st year में पढ़ा हमने 2nd year में भी पढ़ा है आँ 2nd year में तो नहीं पढ़ा होगा खेर और कुछ बच्चों ने 2nd year में भी पढ़ा होगा जैसे corporate account हो गया या फिर आपका partnership हो गया company account होगे यह सारा इसका part था costing आपने 2nd year में पढ़ा है 4th semester में याद होगा अब आपको ज़्यादा costing नहीं बताना उसके अंदर हमने क्या सिखा था cost sheet, किसी product का cost, contract cost reconciliation, operating cost and etc अब आगया है वक्त के आपको यह सिखा दिया जाए और management account जैसे ही सिखाये जाएगा और education की तरफ से आपको पूरा accounts बता दिया गया है वो बात अलग है हमने कुछ accounts को अच्छे से पढ़ा हुआ होता है और कुछ accounts को नहीं पढ़ा हुआ होता है तो हमारे accounts जो है इतने ही limited इस से अपर कुछ भी नहीं होता हमारे account subject के अंदर तो basically यह सारे accounts का ही पार्ट है बस नाम अलग रख दिये गए है इसके अंदर आपका mainly बात करें तो क्या सिखाये जाता है सर profit and loss निकालना सिखाये जाता है इसके अंदर product की costing की बात होती है product की costing की और सर जो तीसरा है हमारा इसके अंदर के मेरे पास जैसे की माल लेते हैं कि mobile phone है मेरे पास इस mobile phone के अंदर ना processor कोई और बना रहा है इसका जो RAM है कोई और company बना रहा है camera कोई और company बना रहा है assemble कोई और company कर रहा है तो कभी सोचना कि ऐसा क्यों नहीं होता कि एक ही company परिमान लेते हैं कि Samsung, Samsung ही सब कुछ क्यों नहीं बना लेता, तो होता यूँ है कि अगर सब कुछ एक company बनाएगा, तो जो चीज़े आपको 20,000 रुपे में मिलते हैं न मुबाइल फॉन वो लाखों में पहुंच जाएगा, इसलिए जिसका जो काम है उसको हम दे देते हैं, तो ऐसे ही आप से पूछा जाएगा इसके अंदर, दो प्रोड़क्ट है, एक आप बनाते हो तो इतना खर्चा है, बाहर से खरीदे होगे तो इतने का खर्चा हैगा, तो आप decision लीजिए, management को decision बताइए, कि आप इस पूड़क्ट को बनाएंगे, या फिर इस पूड़क्ट को बनवाएंगे, ये चीज़े सीखनी हैं इसके अंदर, काफी सारे चप्टर है, फर्स हमने इंट्रो में देख लिया था, बस पांच ही चप्टर है मानके चलिए, marginal costing, standard costing, budgetary control, activity based costing, भी थोड़ा सा है relevant costing जिसे बोलते हैं, और साथ के साथ हमारा एक दो और supporting chapter है, absorption बगेरा, ठीक है न, तो चलिए हम start करेंगे, पहला chapter हम उठाएंगे marginal costing और उसको हम अच्छे तरीके से करेंगे, तो चलिए, यह हमारी class कौन सी है सर, class भी लिख दें, यह हमारी class है, 01 class, आज ज्यादा तो नहीं, बुक्स वगएरा सारी बात करें, तो बुक्स कौन सी लेनी है आपको, M.N.Aroda, M.N.Aroda, यह बुक्स है, जो कि Delhi University के सबसे परसिद्ध बुक मानके चलो, जो जायतर बच्चे मैनेजमेंट अकाउंटिंग की लगाते हैं, M.N.Aroda सर की, ठीक है सर, तो चलिए, स्टार्ट करते हैं, Marginal costing, हमने थोड़ी से चप्टर के बारे में बात कर ली है, Marginal costing क्या होता है? यह होता है, Variable costing, आपने Marginal costing का Definition, Economics में पढ़ा होगा, कि जब हम एक Extra Unit, जो भी हम Sold करने में कामियाब होते हैं, उसे Marginal बोलते हैं, आपने Costing करा था न, Total cost, Fixed Cost, Marginal costing, उसी से कुछ ना कुछ Components यहां मिलता जूलता होगा, हम कुछ बातों को सिखेंगे, आपको यह याद रखना है कि Marginal costing क्या होता है, Variable costing, वैसे Marginal costing क्या होता है, जैसे मान लो एक Unit, हम मान लेते हैं कि 10 Unit और 11 Unit, तो कितने Unit बढ़ गए, एक, तो एक Unit Marginal है, एक Unit Marginal, बाकि हम Formula से करेंगे, बहुत सारे जैसे है कि करने का तरीका अलग अलग है, मैं पहले आपको अच्छे से Formula समझाओंगा, फिर उसको कैसे Apply करना है, फिर धीरे हम इसके Theory पहेंगे, पहले Theory कराने से न, चप्टर थोड़ा सा बिगड़ जाता है, मेरे हिसाब से, मैं पहले Theory नहीं, सबसे बाद में Theory कराओंगा, इसके अंदर कुछे जाएंगे इसमें से Theory के, इसके अंदर कुछ Formula है, आप मेरे साथ पहले Note करिएगा, उसके बाद हम उसकी चर्चा करेंगे, कि कैसे कैसे क्या है, पहला इसके अंदर बताये गया, और कुछ Terms, Basically, Profit Volume, Profit Volume, Profit Volume, Volume Ratio, इसको हम आज के बाद Profit Volume Ratio को, Short Form में बोलेंगे, PBR, और यही वर्ड मैं इस्तिमाल करूँगा, जो इन बच्चों की First Class है, वो कुछ इनके अबरिबरेशन याद रखना है, जो कि मैं ज्यादा से ज्यादा इस्तिमाल करूँगा, Profit Volume Ratio होता क्या है सरी यह, Profit Volume Ratio होता है हमारा, Contribution, Contribution, पूरा लिख देते हैं, Upon में Sales, बहुत सारे फॉर्मूले हैं, हर किसी को समझेंगे, Into में 100, Profit Volume Ratio, छीक है सर, अब हमें समझना है Contribution क्या होता है, Contribution is equal to Sales minus Variable Cost, सर, एक तो Contribution यह हो जाता है, Sales में से Variable Cost minus कर दो, हमें Sales को भी बड़े अच्छे से समझना चाहिए, कि सर, Sales है क्या, अगर Sales को मैं Define करूँ, तो सर, Sales होता है हमारा Variable Cost, अब एक बात मैं बता दूँ फिर से, एक एप्रिबरेशन और यूस करूँगा, मैं Variable Cost को मैं VC बोलूँगा अब के बात, तो Sales होता है Variable Cost, प्लस Fixed Cost, और Fixed Cost को मैं अब आगे से FC बोलूँगा, Fixed Cost, प्लस Profit, तो सर, Sales यही होता है, किसी भी प्रोड़क्ट को आप बनाओगे, तो आप खुछ सोचो, Logic लगाओ, किसी भी प्रोड़क्ट को बनाओगे, तो आपका कितना खर्चा लगा Variable, और कितना Fix, और कितना Profit, सब को जोड़ दोगे, तो क्या बनेगा हमारा Sales, अब हमें समझना होगा सर, यह Variable Cost क्या होता है, Variable Cost, लिखने की जुरत नहीं है, Definition के लिए मैं Notes दूँगा, पहले समझ लेजिए, Variable Cost वो होता है, जो कि Unit जितने ज़्यादा बढ़ाते जाओगे, जितना Unit आप बढ़ाते जाओगे, उसके हिसाब से Expense भी बढ़ेगा, जैसे मैं एक Pen बनाता हूँ, तो 10 रुपे का खर्चा, 2 Pen बनाऊँगा तो 20 रुपे का खर्चा, और 10 Pen बनाऊँगा तो 100 रुपे का खर्चा, तो जितने Pen बढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे costing क्या होगी, बढ़ती जाएगी, तो उसको हमने क्या नाम दिया सर, उसको नाम दिया Variable Cost, Fixed Cost क्या होता है, Fixed Cost वो Cost होता है, जो कि आप Unit को बढ़ाओ, चाहें मत बढ़ाओ, आपकी Cost Fix रहेगी, For Example, जहां मैं पढ़ा रहा हूँ, जहां मेरा Studio है, जहां से मैं Video Record कर रहा हूँ, यहां का खर्चा, मान लेते हैं, Rent सपोस के 10,000 रुपे हैं, अब मैं एक बच्चे पढ़ाओ, Rent 10, दो पढ़ाओ, 10, 50 बच्चे को भी पढ़ाता हूँ, तो मैं मेरा Rent रहेगा 10,000, तो ऐसा खर्चा, जो कि Fix Irrespective of Sales Unit पे रहे, उसे बोलते हैं Fixed Cost, और Variable, जो हमारे Unit Sold के हिसाब से Change होई, Variable, Profit तो हमारा हिस्सा है, जो कि हम Profit Earn करके Sold करते हैं, तो सर आप ध्यान दीजिए, मैंने Sales का Definition समझ में आया होगा, थोड़ा सा Variable Fix और आपका Profit, क्यूंकि मान लेते हैं, मान लेते हैं कि मेरा Variable Cost है, 60 रुपे का, और Fixed Cost है मेरा 20 रुपे का, आने जाने का किराया मान लेते हैं, ये Product की Cost होती हमें साब, और मैं आया गया, उसका किराया 20 रुपे तो लगने हैं भाई, ये तो Fixed है, अब मैं इसके अंदर, दो वेक्ती को लेक्ति को लेक्या हूँ, अकेले हूँ 20 लगना है, Fixed Cost है, तो Product है, Fixed Cost है, टोटल मेरा पढ़ गए 80, तो क्या मैं 80 रुपे में समान को बेच दूँगा, मेरा सवाल ये है, क्या मैं 80 रुपे का समान को बेच पाऊँगा, आप कमेंट में जवाब दीजिए, क्या मैं 80 रुपे के अपने समान को बेचूँगा या नहीं बेचूँगा, yes या no में simple सा question है real life का आप मान के चलिए दुकानदारी कर रहे हैं उसके इसाब से बताईए बताईए फटा फट देखते हैं कौन कौन बच्चा live है साक्षी वन्शिका गौरव साक्षी का कहना yes बेच सकते हैं वन्शिका का कहना yes बेच सकते हैं मेरा variable cost देखो अब मैं फिर से और थोड़ा और आपको clarity देना चाहूंगा जी मैं सबजी बेच रहा हूँ vegetable seller हो मैं ठीक है ना मैं आलू आलू समझते हो क्यों नहीं समझते सर मैं आलू एक केजी दस रुपे का खरीद के लाता हूँ एक केजी दस रुपे का खरीद के लाता हूँ और मैं लेके आता हूँ जैसे कि आप सब ड्धेली से हो तो आजाद पूर मंडी से लेके आता हूँ तो वहाँ से किराया लगेगा तो वैसे एक केजी आलू का जो मुझे किराया पड़ता है यानि fair जो किराया पड़ता है वो पड़ता है हमारा इसको हम freight बोल दे freight पड़ता है दो रूबे का अब ये आलू जो freight है कहीं न कहीं ये fixed cost है fixed cost और जो आलू है ये हमारा variable cost है अब मैं आलू की मतलब कि मैं vegetable seller हूँ तो मैं अपना एक kilo आलू 10 रुपे में बेचूँगा 12 रुपे में बेचूँगा या 12 रुपे से जादा में बेचूँगा जवाब देजिए comment में फटा फट से क्या 10 में बेचूँ या 12 में या 12 से जादा बताइए फटा फट sir more than 12 बिल्कुल यानि इस level पे तो मैं समान बेचना ही नहीं चाहूँगा अगर इस level पे मैं समान बेचता हूँ तो मेरी मजदूरी भी नहीं निकल रही कुछ नहीं हो रहा profit भी नहीं कवारे भूखा मर जाऊँगा मैं इस खाने को मिले गई ने क्योंकि जो समान आ रहा है उसको बेच रहा हूँ वो पैसा आ रहा है फिर समान ला रहा हूँ फिर बेच रहा हूँ तो इसका मतलब variable cost और यह यानि हम एक वैपार के अंदर business के अंदर हमने अपना effort लगाया है contribute किया है मेरा contribution business के अंदर कितने रुपए का है 12 रुपए अब इसके अंदर मैं profit को जोड़ दू इसके अंदर अगर मैं profit को जोड़ दू 4 रुपए का तो मैं बेच पाऊंगा 16 रुपए का कितने का बेच पाऊंगा मैं 16 रुपए को तो समझे सर, contribution क्या होता है, मैंने contribution यहां बताया, sales में से variable cost को minus करिए, तो उसे क्या बोलेंगे contribution, अब ध्यान से समझेगा, यानि मैंने business के अंदर इतने पैसे लगाया, इस तरीके से हमारा contribution है और इसको करेंगे, ठीक है, तो यानि कहने का मतलब है सर, हम fixed cost के बाद हम अपना पैसा recover करना चाहेंगे, चलिए contribution का दूसरा formula देखे, यहां contribution क्या था, sales minus variable, अब बताये, sales में से हमने minus किया variable, तो क्या बन गया contribution, अब ध्यान से देखिए, बचा क्या, बचा क्या, आपने बोला, सर, sales में से minus करेंगे, contribution तो बचा क्या, ये दोनों पार्ट बच गए, तो इ तो गलत नहीं होगा, ये contribution is equal to fixed cost plus में profit, हाँ या ना, बताये, इस से agree करते हैं, contribution is equal to fixed cost plus में profit, 12 plus plus, 12 plus plus, बिल्कुल ठीक सभी ने जवाब दिया, आप connect रहे हैं, साथ में जवाब देते रहे हैं, तो बताये, contribution, fixed cost plus profit सही है, या इसमें confusion है, पहले मैंने बताये, सर, contribution ये होता है, लेकिन, अब मैं बता रहा हूँ, contribution ये तो होता है, ये, इसके साथ ये भी हो सकता है, क्या, इन दोनों में कोई फ़रक है, मैं बोल रहा हूँ, कोई फ़रक नहीं है, वही बातों को मैंने से वेरियेबल कॉस्ट को माइनस कर देते हैं तो क्या आ जाता है हमारा सेल्स में से वेरियेबल कॉस्ट को माइनस करते हैं तो आ हमारा contribution के दो formula आगे, fixed cost plus profit भी contribution होता और ये भी होता है, हम सीख रहे हैं अभी फिलहाल के लिए profit volume ratio, तो hopefully आपको contribution उपर का हिस्सा समझ में आ गया होगा, sales क्या होता है आपको, ये sales हमेशा net वाला होता है, हमेशा ध्यान रखना, into 100, तो यहां से आएगा profit volume ratio, अब देखा है, इन दोनों का total, और यहां पर यह रखा है, तो एक तरीके से इसलिए नाम पढ़ गया profit volume ratio, क्योंकि यहाँ variable cost involved नहीं होता, क्योंकि variable cost को हम sales से निकाल देते हैं, तो सर अगर आप से variable cost पूछा जाए, variable cost, तो ध्यान रखिएगा, variable cost हमारा क्या होगा यहाँ, पर देखे, fix cost तो fix cost से उसको भी चर्चा करेंगे, variable cost होगा हमारा PVR, अगर 100 में से, हम minus कर दे, profit volume ratio, क्योंकि let's assume यह करो के हमारा total जो variable cost यह sales जो भी whatever है, हमारा 100 होता है, उसमें से profit volume ratio को अगर minus कर देते हो, तो आपका variable cost निकल के आ जाता है, और जो variable cost निकल के आता है, वो आता है in the terms of percentage, यह percentage में आएगा, ठीक है न? यहां तक भी clear है sir, फिर formula को समझेंगे, फिर हम apply करेंगे, और ज़्यादा कुछ नहीं है, profit volume ratio, PVR, PVR क्या होता है, contribution upon में sales, into में 100, sir, contribution क्या होता है, contribution होता है, sales minus में variable cost, sales क्या होता है, although हमने यह leverage में भी पढ़ा हुआ है, जो FM पढ़ रहे हैं, sales हमारे क्या होता है, fixed cost, variable cost, fixed cost, plus profit, contribution हमारा यह भी हो सकता है, variable यह भी है, sir, PVR का एक formula नहीं है, एक और formula है PVR का, एक और formula है, हमारे PVR का, और, PVR, is equal to, कई बार जब more than, one year का data given होगा, तो करेंगे हम, change in profit, divided by, change in sales, change in sales, into 100, एक यह भी formula हमारा किसका PVR का, आपको सारे formula याद रखने है, ठीक है, अभी तक हमने क्या देखा, profit volume ratio को देखा, इसके साथ साथ, और, क्या हमें देखना है, और, क्या क्या हमारे help में रहेगा, चलिए देखते हैं, इसको इधर कर देते हैं, और, थोड़ा सा छोटा करते हैं, ठीक है, चलिए, sir, आगे चलते हैं, अगला फॉर्मूला है, हमारा, break-even point, break-even point, जिसको मैं अब बोलूँगा, break-even point, BEP, BEP, नहीं visible है, दिखा देते हैं, ठीक है, BEP, अब BEP, दो लेवल पे हो सकता है, break-even point ना, दो तरीके से निकाला जा सकता है, BEP, या तो in terms of rupees में निकाला जा सकता है, अगर in terms of rupees में निकालना है, तो formula क्या होता है, fixed cost, fixed cost, divided by, PVR, PVR हम पीछे समझ चुके हैं, divided by PVR, in the terms of किस में निकालना हूँ हमें, rupees में, लेखिन अगर आपसे बोला जाए, break-even point निकालिए, और इसको ना, ध्यान रखना, break-even sales भी बोल देते हैं कई बार, इसको break-even point या break-even हम, कई बार तो sales भी बोल देते हैं, break-even sales, क्योंकि rupees में निकला है, तो इसमें मैं S और जोड देता हूँ, break-even sales भी बोल देते हैं, break-even point अगर आपसे पूछा जाए, unit में, तो इसका formula अपलाई करोगे आप, fixed cost, divided by, contribution, per unit, सर अब challenging ये है, contribution per unit क्या है, देखिए, fixed cost हम पहले समझ चुके हैं, PVR भी समझ चुके हैं, fixed cost, contribution per unit, example, मैंने कहा, हम जो unit sold करेंगे, unit sold करेंगे, वो करेंगे 10,000, ठीक है, और unit sold 10,000 करते हैं हम, और sales जो हमारा है, per unit, वो है मान लेते हैं, 50 रुपए, और जो variable cost है, per unit, let assume के, वो हमारा 40 है, ठीक है, तो अब हमारा, अगर मैं आप से पूछूँ, के आप कौन बच्चा बताएगा, sales कितने रुपए का होगा, sales बताएए, in terms of rupees में, sales बताएए, in terms of rupees में, तो जवाब आपका होना चाहिए, मैं लिख देता हूँ, यानि, पांच लाख रुपए, ठीक है, और इसमें से, अगर मैं माइनस कर दूँ, variable cost, कौन बताएगा, variable cost क्या होगा, तो simple सी बात है, 10,000, multiply by क्या कर दे हम, 40, यानि 4 लाख, तो यह जो निकल के आता, यह contribution आता है, और contribution आपका निकल का आया है, कितने का? एक लाख रुपए का, ठीक है ना? एक लाख रुपए का, बिल्कुल सही साक्षी का जवाब आ गया था, एक लाख रुपए का, सर, contribution हमारा निकल के आया है, एक लाख रुपए का, यह तो in the terms of रुपीज है, अब per unit अगर contribution आपसे पूछा जाए, तो आपका जवाब होगा, CPU, यानि per unit contribution is equal to, 50 का sales, minus में 40, यानि हमारा आएगा, 10 रुपीज का, तो समझे आप, amounts के terms में, contribution टोटल में निकाला जाता है, पर unit में, यानि एक unit का क्या price है, उसी के accordingly निकाल लिया जाता है, यहां तक कोई दिक्कत बताईए, यहां तक कोई दिक्कत है, ठीक है सर, let us assume कि हम, इसको मैं इस side ले जाता हूँ, although, क्योंकि मुझे इसको और आगे extend करना, यह धियान रखना, CPU, फॉर्मूला लिख लेता हूँ, per unit sales minus, per unit variable cost, ठीक है न, यह हो गया, चले इधर रहने देते हैं, ठीक है सर, let us assume कि हमारा fixed cost है, fixed cost suppose करो, कि मेरा एक लाख पचास अजार है, तो मेरा यह contribution, question मैं ध्यान से देखोगे, तो मेरा contribution, यह है हमारा पूरा question, तो question में ध्यान से देखोगे, हमारा contribution एक लाख है, अगर मैं आपसे profit बोलू, तो इसमें और भी minus करना होगा, आपको fixed cost, जिसको FC बोला था, तेड़ लाख रुपे का fixed cost है, अगर हमने तेड़ लाख रुपे और minus किया, तो मेरा profit की जगह पर क्या निकल के आ रहा है, loss, loss कितने का निकल के आ रहा है सर, loss निकल के आ रहा है हमारा, पचास हजार रुपे का, बताईए मैं business को चालू रखूं या बंद कर दूं, business को चालू रखूं या बंद कर दूं, comment में जवाब देजिए, मैं business को चालू रखूंगा या बंद कर दूंगा, सर, बंद कर दो, बिल्कुल सही, सर, हमें loss हो रहा है, तो हम business को क्या करेंगे, बंद कर देंगे, बहुत सिंपल सी बात है इसका मतलब मैं अपने बात करता हूँ और आप भी वही सोच रहे होंगे common चीजे होती है, देखो study क्या है, और especially commerce इतना प्यारा subject है ना और real life की सारी चीजे है मैं बहुत tension में आ जाओँगा अगर मेरे business में ये रहता है, तो tension होगी और आपको भी होगी, definitely अब क्या सोचोगे कि कम से कम तो ये तो रहता कि हम business को बंद नहीं करते कम से कम इतना तो होता कि यार business को बंद नहीं करते, यानि आप चाहते हो कि अगर आप business कर रहे हो, और आपको 0 रुपीस होता ना profit होता ना loss होता अगर मेरा ये fixed cost डेड़ लाख ना होके अगर एक लाख रुपे होता डेड़ लाख रुपे ना हो करके एक लाख रुपे होता, तो मेरा यहां पे loss नहीं आता, नहीं profit आता, जीरो होता इस situation में क्या अपने business को continue करके और आगे देखना चाहेंगे क्या पता कल के दिन profit कमा ले तो बिल्कुल सही है सर, देखना चाहेंगे जैसे ही loss हो जाता है business में हम exit मार देते हैं business क्योंकि भाई आगे loss बढ़ेगा और possibility है लेकिन जब तक 0 रहेगा at par, जिसे बोलते हैं at par 0, ना profit, ना loss ऐसे situation के अंदर हमें क्या करना पड़ता है सर, ऐसे situation में wait करना पड़ता है कि हम आगे survive करेंगे competition इतना है market के अंदर इसलिए तो सर, जब हमारा profit क्या आ जाता है 0, तो that's, इसी को बोलते हम break even point, वो point, वो label जहां पे हमारा profit हो जाए 0, तो मैं आप सभी से अगर जानना चाहूं कि आप break even sales बताईए सर, यहां पे हम ऐसा कितने unit बेचें कि no profit, no loss हो उसी के लिए ये formula especially लिखवाया गया है कि अगर आप इस formula से sales निकाल लेना तो आपको exactly idea हो जाएगा कितना होगा, या फिर इस formula से unit निकाल लेजिए तो exactly idea होगा, चलिए प्रूफ करते है कि हमारा कितना sale हो जाए जिससे कि हम business के अंदर बने रहेंगे, यानि no profit, no loss के situation में ठीक है सर यानि हम अगेन हमें question तो 12,000 है और यह है fix cost है, और CPU अगर आपसे पूछू तो आपने बता है था 10, चलिए next point पे यानि सर अगर मैं आपसे पूछता हूँ break even point in the terms of unit तो formula होता है इसका fix cost fix cost divided by fix cost पर divide करते हैं, contribution per unit ठीक है, तो सर हमारे question में मुझे याद है although फिर भी बता देता हूँ fix cost देखिए, डेड़ लाक रुपए का एक लाक नहीं मान रहें और contribution per unit 10,000 का है तो यह आजाएगा हमारा डेड़ लाक और यह आजाएगा हमारा नीचे 10 रुपए नीचे क्या आजाएगा? 10 रुपए तो इसका मतलब हमारा आगया 15 यानि यह बताता है कि सर आप 15,000 unit को बेचिए आपको no profit, no loss होगा no profit, no loss होगा बिल्कुल सही बता रहा है यह इसी को आप एक बर चेक करते हैं चलिए इसी को हम चेक करते हैं सर अगर यह formula हमें यह समझाता है कि यतने unit बेचिए no profit, no loss होगा एक बर टेली करते हैं हमारा sales जो रहेगा, वो रहेगा question कहना चाहता है 15,000 into में 50 रुपए का था तो यानि sales रहेगा हमारा 7,5,000 एकि नहीं और सर variable cost minus कर देते हैं VC VC क्या होगा हमारा सर 15,000 समझ में आना चाहिए कहीं मैं खुदी समझ रहा हूँ, मैं खुदी कर रहा हूँ आप जबाब भी देते जाहिए यह 6,000,000 आएगा इसके बाद क्या आएगा हमारा contribution सर contribution कितना आएगा हमारा 1,500,000 रुपए का आएगा अभी सिर्फ basic बना रहे है new subject है भाई, थोड़ा time लगेगा इसमें से क्या minus कर दें सर, fix cost fix cost जिससे सब को डर लगता है भाई मेरे मैं नेता जी सुभास पलेस के nearby रहता हूँ, तो यहाँ पे malls वगेर हैं तो आए दिन देखता हूँ, दुकान खुलता हैं और बंद हो जाता है कई बार हमने जानने की कोसिस करी कि जब बंद हो रहा है तो क्यूं, भाई साब बहले तो बहुत अच्छा था अब बंद क्यूं कर रहे हैं, किराया इतना जादा है क्या करें, rendy मार देता है में तो, यानि fix cost बहुत जादा है उनका, fix cost मेरे वाले example के अंदर डेड़ लाख रुपए था, तो हम डेड़ लाख से ही करते हैं, तो डेड़ लाख लिखा, तो इसका मतलब देखो, हमारा profit क्या आ गया profit क्या आ गया, 0 तो sir, break-even point क्या बताता है, वो level है break-even point, वो unit या वो sales है, where no profit no loss की situation, जब ऐसी इस्तिती बिजनस के अंदर आ जाए ना, तो you should wait, आप wait करिए, आपके घर से तो कुछ नहीं जा रहा ना, जो लगा रिकवर हो रहा है ना, तो wait करिए, महनत करेंगे, effort करेंगे, बिजनस आगे ग्रो करेगा तो हर कोई बिजनस में अपने बिजनस का एक break-even point निकाल लेता है, जिससे सोच लेता है कि कम से कम तो यार मैं अगर 15,000, यानि यह आय था ना 15,000, कि 15,000 यूनिट अगर मैं बेच पाया ना, तो 15,000 यूनिट जैसे ही मैं बेचूंगा तो मैं बिजनस के अंदर survival कर सकता हूँ, so that मैं अपना बिजनस तभी बंद करना चाहूँगा, जब मेरा 15,000 यूनिट से कम बिगेगा, जैसे ही आप 15,000 यूनिट से कम बेचना चालू करोगे, तो आप किस में चले जाओगे, loss में, तो exit हो जाओ, और 15,000 यूनिट से जब ज़्यादा बेचने लगोगे, तो आप किस में पहुंच जाओगे profit में पहुंच जाओगे समझ में आया है सब कुछ clear चल रहे हैं ठीक ठाक यहां तक clear चल रहे हैं फटा फट देखते हैं PVR निकाला contribution sales contribution PVR और यह हमने सीखा यहां तक सब ठीक ठाक चल रहे हैं किसी को कोई दिक्कत फिर मैं आगे चलूँगा यहां तक हर किसी को समझ में आ रहे हैं चार्ट को रहने दो अभी चार्ट मैं अलग से गरा दूँगा क्योंकि उसके अंदर example प्रॉपर लेना पड़ेगा सारे variable cost बगेरा गा यहां तक ठीक आ रहे हैं no doubt चलिए अब आपके मन में एक इच्छा होगा बिजनस चलाओगे सर क्या इच्छा होगा मेरे मन में आपके मन में इच्छा होगा यार कास इस पे तो हम बने रहेंगे हमारा प्रॉफिट हो बिजनस के अंदर यार कम से कम तो दस अजार प्रॉफिट होना घर चलाने के लिए कम से कम आपके दस अजार तो profit होना घर चलाने के लिए आपका एक एक इच्छा जाग गई उसे बोलेंगे इच्छा को क्या बोलते है डिजायर तो अब आपको ऐसा sale बताना है जिसमें आप बोल रहे हैं को कम से कम तो यार दस अजार का profit हो यानि सिंपल सी बात है आप दस अजार रुपे का profit जानना चाहरे हो यानि आप चाहते हो सर कम से कम तो कुछ ऐसा हो यानि आपने कहा सर मैं चाहता हूँ कम से कम यार मेरी दुर कमायत हो जाए जिससे घर का खाना खर्चा चल सके 10,000 यानि मेरे सिंपल सी बात का जवाब देना कि आपको अगर 15,000 यूनिट बेचोगे तो आपका कोई फाइदा है बिजनस में 15,000 यूनिट बेचोगे तो कोई फाइदा है क्या बताओ फटा फट बोलना यस या नू में 15,000 यूनिट बेचते हैं तो कोई बेनिफिट है क्या बिजनस में नहीं है फाइदा सर अगर आप बेचते हैं हो 10,000 यूनिट मैं यहां 10,000 बेच रहा था तो बिजनस में क्या हो रहा था लॉस आप एग्जिट होना चाहा रहे थे अब आप क्या चाहते हो कि हमें प्रॉफिट हो जाए 10,000 का इसका मतलब आप चाहते हो इतना यूनिट बता दो सर सेल करें इतने यूनिट सेल करें कि हम कम से कम तो 10,000 कमा पाए तो ओविस सी बात है आपको 15,000 से जादा यूनिट बेचने पड़ेंगे या कम बेचने पड़ेंगे या 15,000 में काम चलेगा बताईए आप 10,000 प्रोफिट कमाना चाहते हैं तो 15,000 से जादा यूनिट बेचने पड़ेंगे या कम बेचने पड़ेंगे फटा फट बताईएगा आप कमेंट में सर more than 15 के जवाब आ गया बिल्कुल सही है more than 15 के बिल्कुल सही अब more than 15 के आपसे पूछा जाए कितना more than 15 के और आपसे पूछा जाता है सर कितना इसका आंसर नहीं है फिर सर ज़ादा बेचने लेकिन कितना नहीं तो exact answer के लिए हमें सीखना पड़ेगा कि how to calculate desire sale थोड़ा short में लिख रहा हूँ मैं desire sales ठीक है न desire sales का formula होता है हमारा सर कितने formula होंगे बस formula क्या concept है यह formula और मुले थोड़ी है fixed cost plus profit divided by PBR एक तो यह हो सकता है यह answer आपका आएगा direct rupees में आपको unit जानना है तो desire sale मैं desire sale को ds बोल दूँआ ठीक है fixed cost plus profit divided by CPU divided by CPU इससे आपका क्या निकल के आएगा सर इससे unit निकल के आएगी आएगी आपकी unit चलिए वाइसां करते हैं बात लगाते हैं formula निकालते हैं पहले हम unity निकाल लेते हैं ठीक है मैं दोनों बात में दूसरे का तो आप अपने आप apply कर भी सकते हो लेकिन पहले तो मैं ही सिखाऊंगा ना desire sales is equal to fixed cost कितने का है डेड़ लाग का profit कितना चाहते हो सर 10,000 मात्र CPU क्या है सर 10 रुपे का है तो यहाँ पे आगया हमारा unit देखा जाए 16,000 यानि इससे यह पता चले गया कि अगर हम 16,000 unit बेचते हैं यह unit आए क्योंकि CPU रखा है ना अगर हम 16,000 unit बेचते हैं तो हम 10,000 कमा पाएंगे proof भी करते हैं कई बार examiner बोलेगा कि कैसे proof करें income statement बनाएं तो income statement बना रहे हैं चलिए सर सेल्स की हम बात करें तो सेल्स कितने होंगे सर 16,000 इंटू में 50 यानि आठ लाक इसमें से minus सबसे पहले करो variable cost 16,000 के इंटू में 40 क्या होगा यह जब आप minus कर देंगे तो आजाएगा contribution सर contribution क्या हैगा एक लाक साथ हजार अब क्या minus करोगे सर सबसे बेकार cost अच्छा भी होता है कई बारी है fix cost fix cost सर fix cost कितने का था example में डीड लाक का नाव देखिए आपके सामने क्या result आया result आगया profit कितने का profit आगया profit कितने का गया दस यही तो चाह रहे थे के हमारा profit कितना हो दस अजार है तो basically अभी हम सीख रहा है न किसी चीज को वैसे अंदाजा से बोला जाए तो अंदाजा से लगाना बड़ा मुस्किल हो जाएगा ना आपके लिए मैंने बोला चलो मैं बीस हजार कमाना चाता हूं अब बताओ यूनिट तो सर यह सारे टूल्स है किसी चीज को बहुत क्विक्ली एनिलेस इसी के बेस पर तो डिसीजन लोगे आप management इसी बेस पर तो manage करोगे कि भाई देख ले इस बा connected किया गया है और तीनों चप्टर बिल्कुल सेम है इसी रिदम में चलेंगा और सब कुछ हाता जाएगा हमें ठेक है एक डिजायर सेल एक margin of safety भी होता है अभी तक बताईए कोई दिक्कत है आपको तो मुझे बताईए अभी तक कोई दिक्कत है तो बताईए अभी तक सबको clear समझ में आ रहा है क्या हो रहा है नहीं हो रहा है तो अभी तक हमने करा क्या है आपने नोटिंग भी करना है यह pdf आपको मिल जाएगा अभी तक हमने क्या करा basically सर मारजिनल कॉस्टिंग के ब्रांच इसका management इसके अंदर हमने सीखा दो फॉर्मूले बेसिक्ली अगर मेरे से पूछा जाए ना है तो हमने सर कितने फॉर्मूले सीख लिए अभी तक और समझ भी लिए समझ समझे कर ने रहा है देखो एक तो हमने देखा हमने क्या-क्या लिए सर एक तो देखा हमने PBR क्या होता है और इसके components क्या है number 2 हमने देखा break-even point कैसे निकाला जाएगा और इसके implementation क्या है चार्ट अगली class में करेंगे break-even chart number 3 आपका मैंने इसके अंदर क्या देखा सर सर इसके अंदर हमने देखा desire sales कैसे निकाला जाता है तो यह तीन बातों के ही इर्दगिदर chapter घूमेगा पूरा का पूरा इस तीन point पे ही हमारा सारा chapter चलने वाला है lt last last slide ok last slide ही है यह आप इसकी बात कर रहे हो विशाखा आप इसकी बात कर रहे हो last slide है यह कोई doubt है तो पूछे तो देखे यूटूब पे भी जाएगी ये वीडियो तो काफी सारे बच्चे बोलते हैं सर यूटूब पे हमारा देखे आप जो भी डाउट होता है ना जो बच्चे लाइब क्लास में है मैं साथ के साथ सौट आउट कर देता हूँ यूटूब पे तो फिर ये एडिट वेडिट होके कट के बीच की चीज़े हटा के सारे चीज़ों को क्या किया जाता है एड किया जाता है तो यूटूब पे भी डालेंगे भुक मैंने बता दिया अभी हम स्रिफ इस तीन फॉर्मुले को अगली क्लास में इस तीन फॉर्मुले को कुश्चन में अप्लाई करना सिखेंगे मैं नोट्स डाल दूँगा पूरी भुक का मैं आपको नोट्स दे दूँगा पीडियोफ कॉंटेंट के अंदर कल मिल जाएगा आपको नोट्स क्लास का टाइमिंग रखोंगा टी टी एस सामको साथ बज़े ध्यान रखेगा टी टी एस में इविनिंग सेवन ओप लॉक एम डबले फो और टी टी एस ही रहेगा ठीक है तो टी टी एस कोई दिक्कत नही ठीक है न और मुझे थोड़ा सा एक पॉइंट याद आ गया करते-करते मैंने यहां पर पीवियार तो यह लिख दिया वेरियेवल कॉस्ट लिख दिया पीवियार का एक और फॉर्मूला हो सकता है आप इसी फॉर्मूले से बना सकते हो चाहो तो आप इस फॉर्मूले से प बाइन वेरियेवल कॉस्ट ठीक है न मैं लिख देता हूं पीवियार हो सकता है और हंड्रेड माइनस वीसी परसंटेज से मिसी को आगे पीछे कर रहा है मैंने सर और कुछ किया नहीं है इसे क्या बोलेंगे हम फियार बोलेंगे ठीक है तो आज की क्लास यहीं पर प्यारे बच्चों दोस्तों जितने भी हैं शेयर कर ये बच्चों को बताईए और ब्रांच इसके स्लाइड पूछ रहे हैं यह यह सारा मैं पीडियाफ दे दूंगा मैं अभी के अभी अपलोड कर दूंगा पीडियाफ आप नोट कर सकते हैं तो क्लास फिक्स हो गया है बहुत छोट जैवसा हमारे लिए लेकिन बहुत देख रहे हूं कितना टेकनिकल यह सारी बात है टेकनिकल की जा रही है तो हम आगे कंटिनीव करेंगे और इस चर्टर को खतम करेंगे जल्दी-जल्दी स्लेवस भी हम कटम कर लेंगा तो बस आज यहीं तक थैंक्ट यू सो मच मिलते है है नेक्स्स क्लास में टिक केर को कोई डाउट है तो आप पूछ लेजिए हाँ हाँ मैं अभी यह सारी स्लाइडे डाल दूँगा वीडियों चीक है साथ किसी स्टूडेंट का डाउट नहीं है है वागुडे मिलते हैं नेक्स्स क्लास में